किसान की घड़ी लेकिन घड़ी नहीं मिली, हताश होकर वह कोठी से बाहर आ गया, वहां उसने देखा कि कुछ बच्चे खेल रहे हैं, उसने बच्चों को पास गुला कर उन्हें अपने पिता की घड़ी खोजने का काम सोपा। घड़ी धून निकालने वाले को इनाम देने की घोशना भी की इनाम के लालच में बच्चे तुरंत मान गए, कोठी के अंदर जाकर बच्चे घड़ी की खोज में लग गए। इधर उधर, यहाँ वहाँ, हर जगा खोजने पर भी घड़ी नहीं मिल पाई। बच्चे ठक गए और उन्होंने हार मान ली। किसान ने अब घड़ी मिलने की आस खोदी बच्चों के जाने के बाद वह कोठी में उदास बैठा था। तभी एक बच्चा वापस आया और किसान से बोला कि वह एक बार फिर से घड़ी धूंडने की कोशिश करना चाता था। किसान ने हामी भर दी। बच्चा कोठी के भीतर गया और कुछ ही देर में बाहर आ गया। उसके हाथ में किसान की घड़ी थी। जब किसान ने वह घड़ी देखी तो बहुत खुश हुआ। उसे आश्चर्य हुआ कि जिस घड़ी को ढूंडने में सब नागाम्याब रहे उसे उस बच्चे ने कैसे ढूंड निकाला। पूचने पर बच्चे ने बताया कि कोठी के भीतर जाकर वह चुपचाप एक जगा खड़ा हो गया और सुनने लगा। करने में सहायक है।